नमस्कार बच्चों, कल हमने आपको करवाया उत्पती के अधार पर शब्दों के बेद आज हम करेंगे रचना के अधार पर शब्द के बेद रचना के अधार पर शब्द तीन परकार के होते हैं रूट, योगी और योगरू रूट, योगी और योगरू रूट शब्द वे होते हैं जो एक ही अर्थ के होते हैं जिनका कोई और नहीं जिसका हम फा जमला फल रूपया रूपया घर हम इने कुछ और नहीं किया सकते फल जो एक ही जिनका अपना ही अर्थ होता है उनके खंड करने पर उनका कोई भी अर्थ नहीं निकलता जैसे हम फल के खंड करें तो फल प्राप्त होता है जिनका अलग-अलग कोई भी अर्थ नहीं निकलता योगिक शब्द वे शब्द जो शब्दान्शो या शब्दों के योग से बनते हैं दो शवधों से बनते हैं। दोनों का अर्थ भी होता है। जिनके खंड करने पर अर्थ निकल कर निकलते हैं। जैसे हम कहते हैं बैल गाडी बैल जम्मा गाडी बैल का अर्थ अलग होता है। और गाड़ी का अर्थ अलग होता है गाड़ी वैल गाड़ी सेना नायक सेना जमा नायक पुस्त काले पुस्तक जमा आले चाय वाला चाय जमा वाला अब देखिए एक बहर हम दुबारा से करते हैं सबसे पहले हम रूट शब्दों पे आते हैं वे शब्द जिनका एक ही निकलता, फा का कोई अर्थ निकलता, ला का कोई अर्थ निकलता, तो फा, ला, फल, ये होते हैं रूड शब्द, जिनका कोई भी अर्थ ना निकले, उनको अलग-लग करने पर वो कोई निरर्थक होता, कोई अर्थ नहीं होता, उन्हें कहते हैं रूड शब्द, योगिक शब जो दो शब्दांशों से दो शब्द के अंश, शब्दांश होता है शब्द के अंश, पूरा शब्द नहीं शब्द का थोड़ा सा हिसे को हम कहते हैं शब्दांश, तो उससे शब्दू के योग से जो बनते हैं और उनको अलग करने पर उनका अर्थ भी निकलता है, उसे कहत जैसे बैल गाडी, बैल जमा गाडी, जैसे पुस्तक आले रखने का सान, उसके बाद आते है योग रूड शब्द, वे शब्द जो योगी कि तर्णा दो शब्दों से मिलकर बनते हैं, प्रनतु वे किसी विशेश आर्थ के लिए रूड हो जाते हैं, पहले तो वो बनते हैं फिर वो रूड हो जाते हैं, जैसे मुरली धर, मुरली धर क्या कहते हैं, शिरी क्रिशन, शिरी क्रिशन का कोई अर्थ नहीं निकलता, मुरली को धारन करने वाला शिरी क्रिशन, फिर बाद में वो रूड हो जाता है, योग से रूड हुआ, नील कंट, नीला है कंट जिसका श शिवजी का कोई अर्थनी शिवजी शिवजी ही है चक्र पाणी चक्र को धारन करने वाले विश्णु जी विश्णु विश्णु ही है विश्णु को अलग करने पर वो रूड बन गया तो यहां पे हम इसको कहेंगे योग योग होता है दो चीजों से बना और रूड होता है और कमल कमल का जमला इसका कोई भी अर्थ नहीं है ये एक रूड शब्द बन जाता है पहले वो योग होता है फिर वो रूड हो जाता है जैसे हम कहते हैं वीना पानी वीना को धारन करने वाली सरस्वती जी तो सरस्वती रूड शब्द है और वीना पानी योग है तो योग र अगला आता है परियोग या व्याकरण की अधारबर हम इन शब्दों का परियोग किस परकार करते हैं जब भी मैंने आपको grammar करवाई है मैंने आपको एक जिरूर बताई है कि हमारी grammar दो भागों में बटी होती है विकारी शब और आविकारी शब विकारी शब्द वो होते हैं जिनको परिवर्तन या दोश जिनको बदला जा सकता है जो लिंग, वचन, कारक आदी से परभावित होते हैं जिनमें परिवर्तन आ जाता है जिस प्रकार हम संग्या को भावाचक संग्या में बदल लेते हैं सर्वनाम भी बदले जा सकते हैं क्रियां भी बदली जा सकती है विशेशन भी बदला जा सकता है जैसे संग्या में लडका है तो लडके, लडकी, लडकों ने उसको वचन, लिंग, कारग walking नशार हम बदल सकते हैं तो ये विकारी शब्द होते हैं उसके बाद आता है हमारा अविकारी शब यह होते हैं जिनका लिंग बचनकारक पर कोई भी परभाब नहीं पढ़ता, वे अविकारी शब कहलते हैं, उनमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता, जैसे धीरे धीरे, अगर मैंने कहादे हैं कचुःा धीरे धीरे चलता है, तो के आगल स्कूल नहीं आया क्योंकि झाज नहीं हो सब्सक्वीबोर। में करते हैं तो यह सारे अविकारी शब्द होते हैं जो हम हर क्लास में पढ़ चुके हैं आप एट क्लास के लिए कर रहे हैं तो हम आपको सिख सेवन्थ में पहले भी इसकी जानकारी बहुत अच्छे तरिये से दे चुके हैं कि क्रिया विशेशन संबंद बोदक समुच्य अ आता है और जो अंतिम है वो है अर्थ के अधार पर इन शब्दों का अर्थ क्या है जितनी भी आप लगू व्याकरन करते हैं वो सारी अर्थ के अधार पर होती है हमारे को जो लगू व्याकरन करवाई जाती है वो हमें शब्दों को शब्दों का अर्थ देने में हमारी बह गॉस्ट ख सार्थक शब्दे का रस नभी जोज। खुर्सी, मेज, दवात, शत्रू, शाही, कलम, चित्र, आधी, एकार्थी शब, अनेकार्थी जिनके बहुत सारे अर्थ निकलते हैं, इनके एकार्थी का एक ही अर्थ निकलता है, इनके दूसरे अर्थ नहीं निकलते, अनेकार्थी शब वे शब जो एक से अधिक अर्थ वा दिर्वेपिट Already प्राइवाची शर्भ प्राइवाची प्राय कहते है अनल इस बात का प्राय है अर्थ है तो हम प्राइवाची जिन शबदों से एक समान का अर्थस वोद्थ होता है जैसे देखें पीड़ को विरक्ष भी कहते हैं दुरूंगःanda कहते हैं तरू भी कहते हैं विटब भी कहते हैं सरोवर को तलाब को सर, सरोवर, ताल, फोखर, जलाशे, आदी अब आप एक बार दुबारा से देखिए अर्थ के अधार पर अर्थ के अधार पर दो भेट निरर्थक और सार्थक निरर्थक और सार्थक जिनका कोई अर्थ ना हो वो है निरर्थक खाना वाना चायवाई सार्थक शब जिन शब्दों का अर्थ होता है उन्हें हम कहते हैं सार्थक शब सार्थक में एक आर्थी जिनका एक ही अर्थ होता है अनेक आर्थी जिनके एक से अधिक अर्थ होते हैं प्रायवाची एक ही है शब्द जैसे हम देखिए पहले अनेक आर्टिक में देखिए पत्र मैंने उसको पत्र लिखा पत्र हम संस्कृत में पत्र को पत्ता बोलते हैं और हिंदी में पत्र को हम चिप्ठी बोलते हैं अंबर कपड़ा भी होता है अंबर आकाश वो सेम नहीं है वो अलग-लग रहेंगे, उनके अनेक किसी और भी छेतर में जाकर कि उनके अर्थ निकलेंगे प्रायवाची शब्द, प्रायवाची एक शब्द को हम अलग-लग जगा पे उनका अलग-लग परियोग करते हैं इसके बाद आता है अगला विलोम शब्द, जो आपको बहुत अच्छे तरी से आते हैं परस पर विप्रित, जो विप्रित होते हैं, इन्हें हम विलोम भी कहते हैं, उल्टे शब्द भी कहते हैं विप्रीद भी कहते हैं विप्रीद जिसे हो हमने बोला उसके opposite विप्रीद जैसे सूखा का गीला दिन का रात तो ऐसे विलोम शब्द होते हैं लेकिन इनका अर्थ तो निकलता है कि हम विलोम को उल्टा भी कह सकते हैं अर्थ हमें अर्थ समझना है शूती भिन आर्थक सब शूती का मतलब होता है सुनना सम समान भिन आर्थक सुनने में तो वो समान लगते हैं लेकिन उनका अर्थ अलग होता है शूती सम भिन आर्थक देखें चार शूती सम भिन आर्थक सुनने में बराबर लेकिन उनका अर्थ अलग प्रसाद, प्रसाद प्रसाद होता है बटने वाला जो पंडिजी देते हैं हमारे को किर्पा, भगवान की किर्पा जो होती है प्रसाद, प्रसाद, राजा का मेहल कुल, कुल होता है परिवार और कूल जिसमें बड़े वोकी मातरा आती है वो होता है कूल किनारा तो ये देखिए शुरुति सम्भिन नारतक विलोमशब तो ये सब होते हैं अब देखिए हमने आपको पूरा पार्ट करवाया शब्दों के अधार पर अब आप इसके जितना आपने कर लिया उतना ठीक है उसके बाद रचना के अधार पर परियोग के अधार पर अर्च के अधार पर आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखे और इनके उधारन अच्छे धंसे दीजेगा ताकि आपको बहुत अच्छे धंसे समझा जाएए